नमस्कार, आपका स्वागत है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार संसार के सभी मनुष्यों के शरीर पर तिल पाए जाते हैं और ये तिल आपके भाग्य, भविष्य, शुभता और आपको जीवन में कितनी तरक्की मिलेगी इन चीजों को दर्शाते हैं। लेकिन शरीर पर बना हर तिल शुभ ही हो और आपको लाभ ही पहुंचाएगा, ये मान्यता बिल्कुल भी सही नहीं है। कौन सा तिल आपके शरीर के किस अंग पर है, इससे उस तिल का महत्व बनता है। समुद्र शास्त्र में ऐसे कई तथ्य बताए गए हैं जिनसे तिल और उनके स्थान से जुड़े कई सारे रहस्य उजागर होते हैं। यदि आप किसी व्यक्ति के बारे में ये जानना चाहते हैं कि वह कितना भाग्यशाली है तो आप इन तथ्यों का सहारा अवश्य ले सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात यहाँ हम बताना चाहेंगे कि चाहे तिल जन्म के साथ आपके शरीर पर हो या उम्र के बढ़ने के साथ आपके शरीर पर उत्पन्न हो जाए, उनका महत्व एक जैसा ही होता है, क्योंकि तिल का एक शुभ स्थान पर अपने आप प्रकट होना यह भी आपके भाग्योदय का एक संकेत माना जाता है। तो आइए जानते हैं सामुद्रिक शास्त्र में बताए गए तिल और उनके स्थानों के तथ्यों के बारे में। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पहली बात, नाक के ऊपर तिल का होना। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन भी व्यक्तियों के नाक के ऊपर तिल होता है, ऐसे व्यक्ति स्वाभिमानी होते हैं। वे सदैव जीवन में अपनी काबिलियत के दम पर ही आगे बढ़ते हैं। नाक पर तिल होने के कारण उनका स्वभाव थोड़ा रोष भरा और नखरीला अवश्य होता है, किंतु इनके मन बिल्कुल साफ होते हैं। चाहे महिला हो या पुरुष, ये जीवन में प्रगति के मार्ग पर ही आगे बढ़ते हैं और जो ठान लेते हैं वह अवश्य सफल करके दिखाते हैं। दूसरा स्थान, आपके हाथ की हथेली के बीचों बीच तिल का होना ऐसे व्यक्तियों का अति शुभ माना जाता है। शास्त्र के अनुसार इनका कोई भी कार्य कभी नहीं रुकता, पर इनका भाग्योदय विवाह के पश्चात ही हो पाता है। अगर धन की बात करें तो इनके पास धन की कभी कमी नहीं रहती। इनका हाथ सदैव धन से भरा ही रहता है। ऐसे व्यक्ति स्वभाव से मन मोह लेने वाले होते हैं। तीसरा स्थान, पैर के अंगूठे पर तिल का होना। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसे व्यक्तियों को भाग्य और धन का लाभ तो अवश्य मिलता है, किंतु ऐसे व्यक्ति घूमने फिरने और मौज मस्ती करने के अत्यंत शौकीन होते हैं और इसी कारण उनके पास धन कभी नहीं टिकता, किंतु ये जीवन को खुल के जीते हैं और दूसरों को भी लाभ देते हैं। ऐसे व्यक्ति मन से चंचल होते हैं और जिंदगी के हर पल को मजे से व्यतीत करते हैं। चौथा स्थान, आपके हाथ की मध्यम यानी दूसरी उंगली पर तिल का होना। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसा तिल काफी कम लोगों की उंगलियों पर पाया जाता है और जिस भी व्यक्ति की उंगली पर ऐसा तिल होता है, ऐसे व्यक्ति कर्म और भाग्य दोनों के धनी होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी किस्मत खुद लिखते हैं। चाहे उनका जन्म किसी भी साधारण घर में क्यों न हुआ हो, उन्हें आगे बढ़ने से और सफलता हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता। उनका व्यक्तित्व मुश्किल से मुश्किल कार्य को भी आसान बना देता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते।
सदैव अपने साथ दूसरों को भी आगे बढ़ाते हैं। पांचवा स्थान, गले के पास तिल का होना। ऐसे व्यक्तियों को समुद्र शास्त्र के अनुसार बुद्धिमत्ता वाला माना जाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में अपनी बुद्धि से धन अर्जित करते हैं और हर कार्य में सफलता को प्राप्त करते हैं। जिन महिलाओं के गले के पास तिल होता है, ऐसी महिलाएं सौंदर्य की धनी तो होती है, इसके अलावा चतुर भी होती है। सौंदर्य और बुद्धि से परिपूर्ण ऐसी महिलाएं जीवन में सदैव सफलता और उच्च स्थान को प्राप्त करती है। छठा स्थान, आपके कान पर तिल का होना। समुद्र शास्त्र के अनुसार जिन भी व्यक्तियों के कान पर तिल होता है, ऐसे व्यक्ति विचारों के धनी होते हैं। वे जीवन में एक अच्छे सलाहकार साबित होते हैं। इनकी खूबी ये होती है कि वे सदैव सबकी सुनते हैं, किंतु अपने विचारों अनुसार ही कार्य करते हैं। इस खूबी के कारण जीवन में इनके द्वारा लिए गए निर्णय कभी गलत साबित नहीं होते। सातवां स्थान, आपके होठों पर तिल होना। यह एक ऐसा स्थान है जहां पर तिल होना बहुत ही कम देखा गया है, पर जिन भी व्यक्तियों को यह सौभाग्य प्राप्त होता है उनके जीवन में सदैव मुस्कुराहट बनी रहती है। ऐसे व्यक्ति सबके बीच अपनी एक अलग पहचान बनाते हैं और एक बार जो उनसे मिले वो जीवन में कभी उन्हें भूल नहीं सकता। ऐसे व्यक्तियों की वाणी इनका हथियार होती है। वे मुश्किल से मुश्किल कार्य को अपने वाणी की मिठास से आसान बना सकते हैं, जिससे वह जीवन में उन्हें सदैव सफलता के दर्शन ही प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों, क्या आपके भी शरीर के इन अंगों पर तिल बनता है? तो कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, परिवार के साथ शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। धन्यवाद।